नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective Center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, हमारा ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट 2020 जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ था mechanic motor vehicle first year का, उसी का ये हमारा ऑफिशियल pdf है। तो ये फर्स्ट ईयर का पेपर है। तो इसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे, आइए इस बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले हम आपको बता दें जो आपका ट्रेड थ्योरी था, इससे आपके 40 क्वेश्चन पूछे गए थे। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल जो था, इससे आपके 20 क्वेश्चन पूछे गए थे। वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस के जो क्वेश्चन थे, उससे 20 क्वेश्चन पूछे गए थे। टोटल आपका 80 क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक। तो आइए हम लोग देख लेते हैं उसी को किस तरह से एग्जाम में पूछा गया था। देखिए, इसे हम थोड़ा और जूम कर लेते हैं, थोड़ा अच्छे से दिखे क्योंकि ये बहुत छोटा लिखा गया है। तो यहाँ पर देखिए, पहला क्वेश्चन है, what is the name of the operation, निम्न ऑपरेशन का नाम क्या है। तो ये जो ऑपरेशन आपको दिख रहा है ये कहलाता है हमारा रिमिंग। तो रिमिंग ऑपरेशन है ये जो आपको फिगर में दिख रहा है। दूसरा यहाँ पर है, which part of a drill is fitted on the machine, drill का कौन सा भाग मशीन पर फिट किया जाता है। तो देखिए, ड्रिल का जो भाग मशीन पर फिट किया जाता है वो हमारा सैंक रहता है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, सैंक। देखिए यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन है, what is the selection of a tap drill size, एक टैप ड्रिल आकार का चयन होता है। तो एक टैप ड्रिल आकार का जो चयन होता है वो रहता है मेजर डायामीटर, यानी कि मेजर व्यास माइनस पिच। तो major diameter minus pitch equal to होता है ये आपका टैप ड्रिल का आकार। अब देखिए यहाँ पर चौथा क्वेश्चन है, which equipment is used in vehicle service station to lift the vehicle for water wash. Water सेवा, वाहन सेवा स्टेशन में वाटर वॉश के लिए वाहन को उठाने के लिए कौन से उपकरण का यूज किया जाता है। तो इसके लिए यूज किया जाता है हाइस्ट का। तो हाइस्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। पांचवा क्वेश्चन है, which is the safety precautions to be adopted in handling diesel mechanic, यानी कि डीजल मशीन को संभालने के लिए, सॉरी यहाँ पर डीजल मशीन है ये, डीजल मशीन को संभालने के लिए अपनाई जाने वाली सुरक्षा सावधानी कौन सी है। तो देखिए यहाँ पर कहा गया कि remove safeguard of rotating part, घूमने वाले हिस्सों का सेफगार्ड निकालें। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब हमारा छठा क्वेश्चन है, how the quantity of fuel delivery vary in running diesel machine engine, चल रहे डीजल इंजन में ईंधन वितरण की मात्रा कैसे भिन्न होती है। तो ये भिन्न होता है बाय कंट्रोल रैक, यानी कि कंट्रोल रैक यानी कि नियंत्रण रैक के द्वारा होता है। तो Diesel Mechanic में ईंधन वितरण की मात्रा कैसे भिन्न होती है, बाय कंट्रोल रैक। सातवां क्वेश्चन है, how much pressure develop the C R D I diesel engine pump, C R D I diesel engine pump कितना दबाव विकसित करता है। तो यह विकसित करता है 1000 से 1600 बार। आठवां क्वेश्चन है, which fuel related with cetane number, कौन सा ईंधन सीटन नंबर से संबंधित है। तो देखिए जो पेट्रोल होता है वह हमारा सीटन नंबर से और संबंधित है, ठीक।
नौवां है where the gas turbine are used. Gas turbine का यूज कहाँ पर किया जाता है? तो देखिए जो गैस टर्बाइन होता है इसका यूज किया जाता है एयरक्राफ्ट में। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, एयरक्राफ्ट में गैस टर्बाइन का यूज किया जाता है। दसवां क्वेश्चन है which control which tool is use to remove valve. Valve को हटाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो देखिए जिस रिमूव वाल्व यानी कि वाल्व को रिमूव करने के लिए हम लोग जो यूज करते हैं वह रहता है वाल्व स्प्रिंग कंप्रेसर। तो वाल्व स्प्रिंग कंप्रेसर का प्रयोग हम लोग वाल्व को हटाने के लिए यूज करते हैं। देखिए यहाँ पर ग्यारह नंबर क्वेश्चन है what is the acronym for EGR in emission control system. Emission control system में ईजीआर का फुल फॉर्म क्या है? तो ईजीआर का जो फुल फॉर्म होता है वो रहता है एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन। अब देखिए यहाँ पर बारह नंबर का क्वेश्चन है what instrument use to check run out of commutator. Commutator के रन आउट की जांच करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? जिसके लिए यूज किया जाता है डायल गेज का। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, डायल गेज। तेरह नंबर का क्वेश्चन है which condition does a dynamo highly charge the battery. Dynamo किस स्थिति में बैटरी को अत्यधिक चार्ज करता है? तो ये जो चार्ज करता है, तो यहाँ पर देख सकते हैं आयोग ने इसका कोई भी आंसर नहीं दिया है, ठीक। तो यहाँ पर इसे क्वेश्चन को इन्होंने गलत माना है। अब देखिए यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है हमारा, तो यह हमारा है चौदह नंबर का, which spanner used for zero setting in outside micrometer. बाहरी माइक्रोमीटर में शून्य सेटिंग के लिए किस स्पैनर का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है हुक स्पैनर का प्रयोग किया जाता है। अगला है पंद्रह number question, what is the name of bevelled graduated sleeve of outside micrometer. बाहरी माइक्रोमीटर के बेवल ग्रेजुएटेड स्लीव का नाम क्या है? तो उसका नाम है थिम्बल। सोलह नंबर क्वेश्चन है which gauge is use to check the inflation of tyre. Tyre के स्थिति इन्फ्लेशन की जांच करने के लिए किस गेज का उपयोग किया जाता है? इसके लिए किया जाता है प्रेशर गेज का प्रयोग। यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, प्रेशर गेज। सत्रह नंबर का क्वेश्चन है what are the two instrument used to measure the warpage of the fly wheel. Fly wheel के वारपेज को मापने के लिए उपयोग किया जाने वाला दो उपकरण क्या है? तो यह है आपका स्ट्रेट एज फिलर गेज। तो यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए अठारह नंबर का क्वेश्चन है what is the name of the circuit. ये जो फिगर में सर्किट दिख रहा है इसका नाम क्या है? तो ये आपका ओपन सर्किट है। यहाँ पर देख सकते हैं ये आपका ओपन सर्किट है।
उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है, what is the battery charge rate indicates by the floating level of hydrometer. Hydrometer के फ्लोटिंग स्तर से चार्ज बैटरी चार्ज दर क्या बताती है? तो यह बताता है फुल चार्ज को। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, फुल चार्ज। बीस नंबर का क्वेश्चन है, how is the battery capacity expressed. Battery की क्षमता कैसे व्यक्त की जाती है? तो देखिए जो बैटरी की क्षमता होती है यह व्यक्त की जाती है एम्पियर आवर रेटिंग से। तो एम्पियर घंटे की रेटिंग से व्यक्त की जाती है बैटरी की क्षमता, बैटरी की जो कैपेसिटी होती है। इक्कीस नंबर का क्वेश्चन है, how many cells are in the twelve watt battery. बारह वोल्ट बैटरी में कितने सेल होते हैं? तो देखिए जो बारह वोल्ट की जो बैटरी होती है उसमें जो सेल होते हैं उसमें छः सेल होते हैं। तो देखिए बाईस नंबर क्वेश्चन है, which measuring instrument use to measure the ampere volt and resistance. Ampere volt और प्रतिरोध को मापने के लिए किस मापक यंत्र का यूज किया जाता है? इसके लिए किया जाता है मल्टीमीटर का प्रयोग। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तेईस नंबर क्वेश्चन है, which measure the liquid resistance of flow. प्रवाह के तरल प्रतिरोध को कौन मापता है? यह मापता है विस्कोसिटी, यानी कि जो श्यानता होती है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, which law is applied in hydraulic brake system. Hydraulic brake system प्रणाली में कौन सा नियम लागू होता है? तो हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम में जो नियम अप्लाई होता है वो रहता है पास्कल का नियम। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। देखिए पच्चीस नंबर का क्वेश्चन है, when did first car rolled in the street of Calcutta. यानी कि कलकत्ता में पहली कार कब चली? तो देखिए कलकत्ता में जो पहली कार चली थी वह चला था अट्ठारह सौ सतासी में। ऑप्शन नंबर भी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, which machinery of India regulate the motor vehicle activity. Bharat का कौन सा मंत्रालय मोटर वाहन गतिविधि को नियंत्रित करता है? तो यह नियंत्रित करता है ministry of road transport and highway, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the indicator. ये जो फिगर में इंडिकेटर दिख रहा है इसका नाम क्या है? इसका नाम है आपका ऑयल लेवल या प्रेशर वार्निंग, यानी कि तेल स्तर या दबाव चेतावनी। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, which of the following fuel quality determines the to evaporate. निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन गुणवत्ता वाष्पित करने के लिए निर्धारित करता है? क्या निर्धारित करता है? वेलाटिलिटी। तो वोल्टिलिटी जो होता है, ठीक, अस्थिरता, वोल्टिलिटी इसको बोलते हैं। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the piston head. Piston head का नाम क्या है जो फिगर में दिख रहा है? तो इसका नाम है आपका डोमड हेड। तो डोमेड हेड यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तीस नंबर क्वेश्चन है, which measuring instrument use to check the fly wheel face out. यानी कि फ्लाई व्हील फेस आउट को चेक करने के लिए किस मापक यंत्र का यूज किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है डायल इंडिकेटर का प्रयोग। यहाँ पर इसका ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। देखिए थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the part mark as X. X के रूप में चिन्हित जो भाग है उसका नाम क्या है? तो यहाँ पर देखिए ये जो एक्स वाला भाग दिख रहा है ये आपका कहलाता है रिंग ग्रुप्स। तो रिंग ग्रुप से यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
थर्टी टू नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the tool. जो फिगर में ये टूल दिख रहा है इसका नाम क्या है? तो ये आपका कहलाता है पिस्टन रिंग एक्सपेंडर। तो पिस्टन रिंग विस्तारक यहाँ पर इसी आंसर करेक्ट हो जाएगा। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the portion below the piston boss. Piston boss के नीचे के हिस्से का नाम क्या है? तो देखिए पिस्टन बास के नीचे का जो हिस्सा है यह आपका है पिस्टन की skirt, skirt of the piston. Option number D यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चौंतीस number question, what is the name of the part mark as X. X के रूप में जो चिन्हित भाग है इसका नाम क्या है? क्या है आपका सिलेंडर हेड। यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, cylinder head. Thirty five number question है, which is the most preferred use of taper roller bearing. Taper roller bearing का सबसे पसंदीदा उपयोग कौन सा है? तो यह है आपका डिफरेंशियल एंड व्हील हब। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, where the fly wheel is fitted in the engine. Engine में फ्लाई व्हील कहाँ पर फिट किया जाता है? तो देखिए इंजन में फ्लाई व्हील जो फिट किया जाता है वह क्रैंक शाफ्ट में फिट किया जाता है। तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, what is checking in the lubricating pump. चिकनाई पंप में क्या जांच कर रहा है? तो देखिए यहाँ पर ये जो फिगर है ये है आपका कि बैकलैश क्लियरेंस। तो बैकलैश क्लियरेंस यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, which engine is use to petrol oil lubrication system. Petrol तेल लुब्रिकेशन प्रणाली में किस इंजन को यूज किया जाता है? तो इसके लिए यूज किया जाता है टू स्ट्रोक इंजन। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which part connects the petrol engine inlet manifold. कौन सा भाग petrol inlet engine inlet manifold को जोड़ता है? यह जोड़ता है कार्बोरेटर। यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, कार्बोरेटर। चालीस नंबर क्वेश्चन है, what is the material of exhaust manifold. Exhaust manifold में प्रयोग होने वाली सामग्री कौन सी है? तो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड में जो सामग्री यूज की जाती है वह रहता है कास्ट आयरन, यानी कि ढलवा लोहा या कच्चा लोहा। अब देखिए यहाँ पर फोर्टी वन नंबर का क्वेश्चन है, व्हाट आर फंडामेंटल यूनिट्स. मूलभूत इकाई क्या है? तो देखिए जो मूलभूत इकाई है वह आपका है लेंथ, मास एंड टाइम। यहाँ पर इसका भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब आगे सॉल्व करते हैं हम लोग। फोर्टी टू नंबर का क्वेश्चन है, what denotes letter capital M in M K S system. M K S प्रणाली में कैपिटल एम क्या दर्शाता है? तो देखिए एम के एस प्रणाली में जो कैपिटल एम होता है यह बताता है मीटर को। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, मीटर। देखिए forty three number question, what is the product of zero point zero zero three into zero point five. Zero दशमलव जीरो जीरो तीन गुणे जीरो दशमलव पाँच का गुणनफल क्या होगा? तो पाँच तीन पंद्रह, चार अंक पे दशमलव लगेगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, convert zero point four five six decimal fraction into percentage. Zero दशमलव चार पाँच छः दशमलव भिन्न को प्रतिशत में बदलिए, तो ये आपका हो जाएगा। इसमें जब हम लोग हंड्रेड का गुणा करेंगे तो हमारा परसेंटेज में बदल जाएगा, तो पैंतालीस दशमलव छः परसेंट ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा।
45 नंबर का क्वेश्चन है, which metal contains iron as a major content. निम्न में से किस धातु में प्रमुख सामग्री के रूप में लोहा होता है? ये रहता है आपका फेरस मेटल, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है। छियालीस नंबर का क्वेश्चन है, which mechanical property of a metal differs sorry metal offers resistance to elastic deformation in cutting tool. कौन सा यांत्रिक गुण एक हटाने के उपकरण में लोचदार विरूपण के लिए प्रतिरोध प्रदान करती है? तो यह रहता है आपका हार्डनेस, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर 47 नंबर का क्वेश्चन है, which alloy steel is using for make precise instrument. किस मिश्र इस्पात का उपयोग कीमती उपकरण बनाने के लिए किया जाता है? यह किया जाता है invar steel, option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, invar steel. 48 number question है, what is called mass per unit volume of a substance. किसी पदार्थ के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को क्या कहा जाता है? जिसे कहा जाता है डेंसिटी यानी कि घनत्व, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। घनत्व इक्वल टू होता है द्रव्यमान बटा आयतन। 49 नंबर का क्वेश्चन है, what is called for if a body passes only magnitude और साइज एलोन। जिस वस्तु में परिमाण या साइज होता है उसे क्या कहते हैं? तो देखिए जिसमें परिमाण या साइज ही होता है उसे हम लोग स्केलर यानी कि अदिश राशि कहते हैं, स्केलर क्वांटिटी। और जिसमें परिणाम और दिशा दोनों होता है उसे हम लोग वेक्टर राशि यानी कि सदिश राशि कहते हैं। पचास नंबर क्वेश्चन है, what is the value for specific heat of water. पानी की विशिष्ट ऊष्मा कितनी होती है? तो पानी की विशिष्ट ऊष्मा एक होती है। अब अगला है कि what is the boiling point of water in Fahrenheit scale. Fahrenheit scale में पानी का क्वथनांक कितना होता है? तो 212 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है पानी का क्वथनांक फ़ारेनहाइट में। 52 नंबर का क्वेश्चन है कि calculate the amount of heat required to raise the temperature of 85.5 gram of sand from 20 degree Celsius to 35 degree Celsius, specific heat of sand equal to 0.1। यानी कि 20 डिग्री सेल्सियस से 35 डिग्री सेल्सियस तक पचासी दशमलव पाँच ग्राम रेत इक्वल टू दशमलव एक तापमान बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा क्या होगी? तो एक सौ अट्ठाईस दशमलव दो पाँच ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर तिरपन नंबर क्वेश्चन है, which is the unit of current, यानी कि what is the unit of current, धारा की इकाई क्या है? तो धारा की इकाई है एम्पियर। 54 नंबर क्वेश्चन है, which is very good conductor, सबसे अच्छा चालक कौन है? तो सबसे अच्छा जो चालक है वो आपका कॉपर होता है। पचपन नंबर का क्वेश्चन है, what is the resistance of an electric iron if the rating of electric iron is 220 volt and 500 watt. यदि एक इलेक्ट्रिक आयरन की रेटिंग 220 वोल्ट है और 500 वाट है तो उसका प्रतिरोध कितना होगा? यह होगा छियानवे दशमलव आठ ओम। छप्पन नंबर का क्वेश्चन है, what is the side of a square whose area is six two five M M square. एक वर्ग की भुजा क्या होगी जिसका क्षेत्रफल, इसका क्षेत्रफल क्या रहा है, एक वर्ग है तो इसका क्षेत्रफल एक सौ छः सौ पच्चीस दिया है, आपको भी पता होगा। अगर इस वर्ग जो होता है इसकी भुजाएं बराबर होती हैं और वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है ए स्क्वायर हो जाएगा, तो ए स्क्वायर इक्वल टू छः सौ पच्चीस, तो ए का मान कितना आ जाएगा पच्चीस।
57 नंबर का क्वेश्चन है, what is the perimeter of scalene triangle having side of 40 M M, 20 M M, 28 M M. उस विषमकोण त्रिभुज का परिमाप क्या होगा जिसकी भुजाओं में 40 एम एम, 20 एम एम और 28 एम एम है। तो इसका देखिए जो होता है त्रिभुज का परिमाप होता है वह तीनों भुजाओं का योग होता है। तो तीनों भुजाओं का योग अगर हम लोग करेंगे 40, 20 और 28, तो यहाँ हमारा 88 आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अंठावन नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the fixed or supporting point of a lever. Lever के फिक्स एवं सपोर्टिंग पॉइंट का नाम क्या है? इसका नाम है फलक्रम कहलाता है। अब देखिए यहाँ पर 59 नंबर क्वेश्चन है, which example of first order lever. First order lever का कौन सा उदाहरण है? तो यह a pair of scissors. Scissors का एक पेयर क्या होता है? फर्स्ट आर्डर लीवर का प्रकार है। 60 नंबर का क्वेश्चन है, what is the value of theta if sine theta equal to under root three by two. तो थीटा का मान बताना है। तो देखिए आपको भी पता होगा कि साइन 60 अंश का मान अंडर रूट थ्री बाई टू होता है। 61 number question, after receiving interview call what is the next step. साक्षात्कार कॉल प्राप्त करने के बाद अगला कदम क्या होता है? तो अगला कदम होता है अपीयर एट द इंटरव्यू, साक्षात्कार में जाएं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 62 नंबर क्वेश्चन है, which one is not a vowel. कौन सा स्वर नहीं है? तो आपको स्वर ए ई आई ये सब आपके स्वर हैं और ओ और यू ये सब भी आपके क्या होते हैं? स्वर। जबकि एफ क्या है? हमारा स्वर नहीं है, हमारा व्यंजन है। 63 नंबर का क्वेश्चन है, word that is pronounced the same as another word but different in meaning is called. वह शब्द जो किसी दूसरे शब्द के समान होता है लेकिन अर्थ में भिन्न होता है उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है होमोफोन्स। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 64 नंबर क्वेश्चन है, an illegal activity committed on the internet is called. Internet पर की गई एक अवैध गतिविधि को क्या कहा जाता है? जिसे कहा जाता है साइबर क्राइम। 65 नंबर क्वेश्चन है, for short distance which network type should be used. छोटी दूरी के लिए किस नेटवर्क का प्रयोग किया जाना चाहिए? तो छोटी दूरी के लिए जो नेटवर्क यूज किया जाता है वो रहता है लान, यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क। 66 नंबर क्वेश्चन है, in which orientation the next is printed length wise. तो the text is printed length wise, किस ओरिएंटेशन अभिविन्यास में टेक्स्ट जो पार्ट लंबाई बार प्रिंट मुद्रित होता है वह कौन सा रहता है? वह रहता है हमारा पोर्ट्रेट मोड में। 67 नंबर क्वेश्चन है, the expansion of W A N is. W A N का फुल फॉर्म क्या है? तो वाइड एरिया नेटवर्क होता है इसका full form. Option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 68 नंबर क्वेश्चन है, dedication to a particular work is called. किसी विशेष कार्य के लिए समर्पण को क्या कहा जाता है? तो देखिए किसी विशेष कार्य के समर्पण को हम लोग बोलते हैं कमिटमेंट। 69 नंबर क्वेश्चन है, गोल्स आर कैटेगराइज्ड एज. लक्ष्यों को किस रूप में वर्गीकृत किया गया है? तो देखिए लक्ष्यों को जो वर्गीकृत किया गया वह short term and long term यानी अल्पकालिक और दीर्घकालिक के रूप में किया गया है। 70 number question, which one is considered to be a poor communication. किसको पुअर कम्युनिकेशन माना जाता है? तो पुअर कम्युनिकेशन माना जाता है मैसेज इज एम्बिजियस यानी कि संदेश अस्पष्ट होना। 71 नंबर क्वेश्चन है, money invested in purchasing of raw material, payment of wage and salaries, rental, electricity ETC comes under. कच्चे माल की खरीदारी, मजदूरी और वेतन, किराए, बिजली आदि के भुगतान में किया गया निवेश किया गया पैसा किसके अंतर्गत आएगा? तो वह हमारा वर्किंग कैपिटल यानी कि कार्यशील पूंजी के अंतर्गत आएगा। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which approach is use to gain access to foreign market and quickly promote an organisation interest. विदेशी बाजारों तक पहुंच प्राप्त करने और संगठनों के हित को जल्दी बढ़ावा देने के लिए किस दृष्टिकोण का उपयोग किया जाता है? तो उसके लिए किया जाता है ज्वाइंट वेंचर यानी कि संयुक्त उद्यम का प्रयोग किया जाता है। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, the expansion of ATM is. ATM का फुल फॉर्म क्या है? तो एटीएम का जो फुल फॉर्म है ऑटोमेटेड टेलर मशीन होता है। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which one of this document is not acceptable for fulfilment of KYC norm. KYC norms को पूरा करने के लिए कौन सा दस्तावेज स्वीकार नहीं है? तो यहाँ पर इनकम सर्टिफिकेट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, at what decibel sound becomes hazard noise pollution. किस डेसिबल पर ध्वनि खतरनाक ध्वनि प्रदूषण बन जाती है? तो 180 डेसिबल से ऊपर जो ध्वनि होती है, तो 180 डेसिबल से ऊपर की जो ध्वनि होती है वह हमारा ध्वनि प्रदूषण के अंतर्गत आती है। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, vibration and radiation comes under. कंपन और विकिरण किसके अंतर्गत आते हैं? देखिए कंपन और विकिरण जो आते हैं ये आपके फिजिकल हैजर्ड के अंतर्गत आते हैं, शारीरिक जोखिम। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, under factory act the worker weekly hour should not exceed more than. Factory act के तहत साप्ताहिक रूप से काम करने वाले कर्मचारी किससे अधिक नहीं होने चाहिए? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 48 आवर। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which one of the following is an air pollutant. तो कौन सा एयर पोल्यूशन है? तो देखिए जो वायु प्रदूषक है वह आपका कार्बन मोनोऑक्साइड है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 79 नंबर का क्वेश्चन है, total number of popular quality tools are. लोकप्रिय गुणवत्ता उपकरणों की कुल संख्या कितनी है? तो लोकप्रिय गुणवत्ता उपकरणों की जो कुल संख्या होती है वह सात होती है। Which formula is correct to quantified the quality. कौन सा फार्मूला सही है? तो Q equal to P by Q होता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये हमारा मैकेनिक मोटर व्हीकल का ऑफिशियल पेपर था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.